स्वागत हापका एक बार फिर से चैनल फिल्मी मिमोरीज में आज के वीडियो में फेमस प्रोडूसर और डारेक्टर राजन सिप्पी सर जी के तमाम मुवीज के बॉक्स आफिस कलेक्शन बजट सब कुछ आज के वीडियो में जानेंगे वीडियो चले वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें चैनल का वीडियो पहली बार देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इनके डारेक्शन की टॉप मुविन रही हैं लोहा जो की बॉक्स आफिस पर हिट मुवी साबित हुई थानेदार इनकी सुपर हिट मुवी साबित हुई इनके प्रोडक्शन में सबसे पहली मुवी सोई खत्तर में आई थी मेरे अपने इसको डारेक्ट याकुल जार साब ने इस मुवी में लीड कास में थे विनोत खना मीना कुमारी सत्रुगन सिना डैनी डन जंपा और पेंटल इस मुवी का बजट था साथ लाक रुपए इस मुवी में भारत में कमाई की 85 लाक की और दुनिया में 170 लाक की कमाई की बाक्साफिप अबैवरेश साबित हुई अगली मुवी साब 72 मैती कोशिश को प्रोडूस किया था राजन सिप्पी जी ने और डैरेक्ट किया था गुलजार साब ने इस मुवी में लीड कास में थे संजीू कुवारत जया भादुरी असरानी और ओम शुपुरी इस मुवी को बाक्साफिप पर हिट करार दिया गया राजन सिप्पी के प्रोडक्सन में अगली 1973 में आई थी अचानक इस मुवी को डैरेक्ट किया था गुलजार साब ने इस मुवी में लीड कास में थे विनोत खन्ना फरीदा जलाद असरानी ओम शुपुरी इस मुवी को एक करोड़ दस लाग रुपाई इस मुवी ने एक करोड़ नबे लाग की भारत में दुनिया में तीन करोड़ असरी लाग की कमाई के से में हिट साबित हुई आगली 1981 में आई थी जोस इसको डैरेक्ट के था राजन सिप्पी साब ने इस मुवी लीट कास में थे अमिताब बच्चन हेमा मालनी रंजीता का और सचिन सकती का पूर अमजद खान इस मुवी का बज़र था दो करोड बीस लाग इस मुवी ने भारत में चार करोड पचीस लाग की दुनिया में 8.18.18.00 की कमाई के बाक्साफी पर हिट साबी थूई राजन सिप्पी साब के डारेक्शन अगली में आईटी ने उसक तिरासी में सदमा इसको प्रोडूस के था राजन सिप्पी ने डारेक्ट क्या था बालू महेंद ने इस मुई में लीड कास में थे कमाल हासन, स्री देवी, लीला मिस्तरा, स्री राम लागू और गुल्शन ग्रोवर इस मुई का बज़र था 1.55.05 लाग इस मुई ने भारत में 1.28.00 की दुनिया में 2.00 करोड की खिकमाई की और बाक्साफी पर फ्लॉप साबी थुई इस मुई में लीड कास में थे धार्मेन, शत्रुगन सिनाश मता, पाटिल, जया परदा, पूर्णम दिलो और शक्ति कपूर इस मुई का बज़र था 16.00 करोड रुपए इस मुई ने कमाई की 17.00 करोड की आवरेस साबी थुई आगली मुई आइथी 1984 में बॉकसर इस मुई का राजन सिप्पी ने डारेक्ट किया था इस मुई में लीड कास में थे मिथुन चक्रती रती अगनोती तनूजा पर इच्छी सानी और डैनी इस मुई का बजट था एक करोड चालिस लाग रुपए इस मुई ने दो करोड पैंटिस लाग की भारत में और दुनिया में पांच करोड पचास लाग की कमाई के और बॉकस आफिट पर हिट साबी थुई आगली मुई आइथी 1984 में बाजी इसको राजन सिप्पी सामने डारेक्ट किया था इसमें लीट कास में थे धर्मेंदर, रेखा, मिथुन चोकरती, रंजीता को और मदन पुरी शक्ति कपूर इसमुई का बजट था एक करोड़ नब्बे लाग, इसमुई में ने दो करोड़ बीस लाग की भारत में दुनिया में पांच करोड़ ठाइस लाग की कमाई के और समी हिट साबी थुई राजन सिप्पी के डारेक्शन में अगली मुई आइथी 1984 में अंदर बाहर इसमुई में लीट कास में थे आनिल कपूर, जैकी स्राप, मुन्मु सेन, गुल्शन ग्रोवर और डैनी डंजंपा इसमुई को बाक्स अफिस पर ब्लो विरेज करार दिया गया राजन सिप्पी के डारेक्शन में अगली मुई आइथी 1985 में सितमगर इसमुई में लीट कास में थे धर्मेन, रशी कपूर, पूनम डिल्लो, परविन बावी इसमुई को बाक्स अफिस पर फ्लोप परार दिया गया राजन सिप्पी के डारेक्शन में अगली मुई आइथी 1985 में शिवा का इंसाफ इसमुई में लीट कास में थे जैकी स्राप, पूनम डिल्लो, विनोद महरा, शक्ती कपूर और गुल्शन गुरोवर इसमुई को बाक्स अफिस पर ब्लो एविरेज करार दिया गया राजन सिप्पी के डारेक्शन में अगली मुई आइथी 1985 में जीवा इसमुई में लीट कास में संजय दत्मंदाकनी, अमजद खान, अनपम, खेरा और गुल्शन गुरोवर इसमुई का बज़र था एक करोर चालिस लाख रुपए इसमुई ने भारत में 3,60 लाख की, दुनिया में 4,25 लाख की कमाई की और हिट सावित हुई राजन सिप्पी के डारेक्शन अगली मुई आइथी 1987 में लोहा इसमुई में लीट कास में थे धर्मिन मंदाकनी, शत्रुगन सिना, माधु और करन कपूर इसमुई का बज़र था 2,05 लाख रुपए भारत में 4,06 लाख की और दुनिया में 6 करोड की कमाई करके बाक्साफियों पर हिट सावित हुई आगली मुई राजन सिप्पी के डारेक्शन में अगली मुई आइथी 1987 में सत्तिमयो जैते इसमुई में लीट कास में थे विनोत खना, मीनाची शेशादरी, माधुई अनीता राज, असराणी अनपमखेर और शक्ति कपूर इसमुई का बज़र था 1,65 लाख इसमुई ने भारत में 3,80 लाख की दुनिया में 4,90 लाख की कमाई कर हिट रही आगली मुई आई थी 1989 में प्यारी दुलहनिया, इसमुई में लीट कास में थे अरून गोविल और मीरा माधुरी इसमुई को बाफसाफित पर फ्लाप परार दिया गया राजन सिप्पी के डिरेक्शन अगली मुई थी 1989 में शेह जादे आगली मुई आई थी राजन सिप्पी के डिरेक्शन ने 1989 में ही महादेव इसमुई में लीट कास में थे विनोत खना, मीनाक्षे शेशादरी, सतुरगन सिना, राजबबबर, अन्पम खेर और शक्ति कपूर ये मुई बाफसाफित पर हिट सा भी थी राजन सिप्पी क डिरेक्शन ने अगली मुई आई थी 1990 में थानेदार इसमुई में लीट कास में थे जितेन जयापरदा, संजेदत, माधुली चित, दिलीब ताहिल, गोगा कपूर और किरन कुमार इसमुई का बज़र था एक करोड असी लाक, इसमुई ने भारत में चार करोड पिछातर लाकी और दुनिया में नो करोड पंद्रा लाकी कमाई के बाफसाफित पर हिट सा भी थी राजन सिप्पी क डिरेक्शन में अगली में आई थी 1990 में काली गंगा इसमुई में लीट कास में थे गोविंदा, डिंपल, कपाडिया, अनुराधा, पटेल, सुरे, सोबरा, एप्रेम, चोप्रा और गुलशन, ग्रोबर ये मुई बाक्साफित पर डिजाश्टर सा भी थी राजन सिप्पी क डिरेक्शन में अगली में आई थी 1991 में सौगंध इसमुई में लीट कास में थे अक्षे कुमार, ये अक्षे कुमार की डेबुई मुई थी इसमें अक्षे कुमार संती प्रिया, राखी बुलजार, गरुपा, गांगली मुकेश खन्ना थे इसमुई का बजट था एक करोण 90 लाग, इसमुई ने भारत में एक करोण 40 लाग की और दुनिया में तीन करोण की कमाई की बॉक्स अफिप फ्लॉप साभी थी राजन सिप्पिक डिरेक्शन ने अगली में आई थी 1991 में कुर्बानी रंग लाएगी इसमुई में लीट कास में थे संजय दत्पद्मिनी कोलहपूरे, पूनम डिलो, काजल किरां और सकती कपूरी ये मुई बाक्स अफित पर फ्लॉप साभी थी राजन सिप्पिक डिरेक्शन ने अगली में आई थी 1992 में मिश्टर बॉंड इसमुई में लीट कास में थे अच्छा कुमार, शीवा, रुजका पांडे और पंकश धीर इसमुई को बाक्स अफित पर डिजाश्टर करार दिया गया राजन सिप्पिक के डिरेक्शन बनी अगली में आई थी 1993 में में परदेशी इसमुई में लीट कास में थे मिथुन चक्रवर्ती, वर्षाउस गाउंकर, सुरे सोबराय, पंकश धीर और शक्ती कपूर इसमुई को बाक्स अफित पर एवरेज करार दिया गया राजन सिप्पिक के डिरेक्शन बनी अगली में आई थी 1994 में अमानत इसमुई में लीट कास में थे अक्षे कुमार, संजे दत, हीरा लाल, कंचन, गुलशन गरुवर और किरन कुमार इसमुई का बजर था 2,85 लाग, भारत में कमाई की 3,88 लाकी, दुनिया में कमाई की 5,48 लाकी और रेस सा भी थुई इसमुई में लीट कास में थे अक्षे कुमार, संजे प्रिया और चांदनी, इसमुई में लीट कास में थे अक्षे कुमार, चांदनी, कंचन, पंकस, धीर और मुकेस, खनना इसमुई का बज़र था 1,50 लाक रुपए, इसमुई ने भारत में 1,73 लाकी और दुनिया में 2,94 लाकी कमाई की बाकस अफ़ी पफलाप साभी थुई राजन सिप्पिक डर्सिम ने अलिवी आई तुनिय सब 95 में निशाना इसमुई में लीट कास में थे मिथुन चक्रवर्ती रेखा, अपराजिता, पंकस धीर और परेश्तरावल इसमुई का बज़र था 1,75 लाक रुपए इसमुई ने भारत में कमाई की 3,02 लाक की दुनिया में 3,50 लाक की कमाई की अवरेश साभी थुई इसमुई में लीट कास में थे अनिल धावन, आवतार गिल, प्राण और रोहित रॉय इसमुई का बज़र था 40,00 लाक रुपए इसमुई ने भारत में कमाई की 2,00 लाक की और दुनिया में कमाई की 4,00 लाक की इसमुई में लीट कास में थे मिलिंद गुंजी, शालिनी कपूर, रवी किशन और रोहित रॉय इसमुई का बज़र था 1,75 लाक रुपए इसमुई ने भारत में 1,6 लाक की दुनिया में 1,85 लाक की कमाई की और डिजाश्टर साभी थुई इसमुई में लीट कास में जैकिस राप डिमपल का पाडिया रजत बेदी और तब्बू थे इसमुई का बज़र था 3,25 लाक रुपए भारत में 2,44 लाक की और दुनिया में 4,47 लाक की कमाई की बॉक्स अपी फ्लाप रही इसमुई में लीट कास में थे अच्छे खन्ना, उर्मिला मात ओड कर और अरुमाई रानी इसमुई का बज़र था 3,50 लाक इसमुई ने भारत में कमाई की 1,29 लाक की दुनिया में कमाई की 2,54 लाक की और डिजाश्टर साभी थुई राजन सिपिक डारेशन में अगली में आई थी 2001 में जहरी लाग इस मुवी में लीट कास में थे मितुन चक्रवर्ती, कश्मीरा साज, शालिनी कपूर, असरानी और गुलशन ग्रोवर इस मुवी का बज़र था 1.25 लाग रुपए इस मुवी ने भारत में कमाई की 1.48 लाग की और दुनिया में कमाई की 1.50 लाग की कमाई के अनुसाइशित में बाक्स अपर फ्लाप करा दिया गया राजन सिपिक डारेशन अगली में आई थी 2001 में वो इस मुवी में लीट कास में थे प्रियांशू चतरजी और शाबाज खान इस मुवी का बज़र था 90 लाग रुपए इस मुवी ने भारत में कमाई की 51 लाग की और दुनिया में 57 लाग की कमाई की और बाक्स अपर पर डिजाश्टर साभी थी राजन सिप्पी के डायरेक्शन ने अगली में आई थी 2008 में जिम्मी इस मुवी में लीट कास में थे मिमोह चक्रवर्ती और राहूल देव विकास आनंद इस मुवी में का बज़र था 9 करोड रुपए इस मुवी ने भारत में कमाई की एक करोड 33 लाग की और दुनिया में कमाई की एक करोड 86 लाग की और बाकसापिय तो इस मुवी को डिजाश्टर करार दिया गया राजन सिप्पी के डायरेक्शन ने अगली में दा मडर ये इनकी लाश्ट मुवी थी इस मुवी ने लीट कास में थे मिमोह चक्रवर्ती आस अस्तोस रणा विसुजीत प्रताप रहान और शांती प्रिया इस मुवी का बज़र था चार करोड उपए इस मुवी ने भारत में कमाई की 41 लाग की और दुनिया में 60 लाग की कमाई की और बाकसापित पर ये मुवी डिजाश्टर साबित हुई तो ये और ये ही इनकी कौन सी मुवी आपको सबसे ज़्याद अच्छी लगी कौन सी मुवी आपकी फैवरेट मुवी रही इसके बारे में कमेंट बाक्स में जरूर बताएं और किस एक्टर या एक्टरेस या प्रोडूसर डायरेक्टर या फिर किस प्रकार का वीडियो आप देखना चाहते हैं इसके बारे में भी कॉंट बाक्स में जरूर बताएं.